Hello and welcome to Utkarsh classes. साथियों आज कोडिंग डिकोडिंग की लास्ट क्लास होगी और दोस्तों कल से हम लोग रैंकिंग वाले प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग की ये देखिए सारे इंपॉर्टेंट दोस्तों जो भी क्वेश्चंस हो सकते थे जो यूपी के कई एग्जाम्स में, आरओ आरओ के एग्जाम्स में दोस्तों जेल वार्डर का पेपर हुआ था दोस्तों, कहीं ना कहीं विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर का पेपर हुआ था उसका, और दोस्तों कई अनेक एग्जाम्स के जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना वो आज हम लोग इस सेशन में करने वाले हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग बृहद और लघु और कहीं ना कहीं क्रम वाले रैंकिंग के प्रश्न दोस्तों अगले क्लास नेक्स्ट क्लास में करने वाले हैं। तो साथियों जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस सेशन को, तो सभी लोग जुड़ जाइए और स्टार्ट करते हैं दोस्तों। राधे राधे, गुड इवनिंग भाई सभी को दोस्तों स्वागत है इस सेशन में, ठीक है। दोस्तों देखिए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न जो है हम लोग करना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों ये एक टाइप होता है, जैसे आप इसको पढ़ लो पहले क्वेश्चन को। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों, हर हर महादेव। चलिए आइए साथियों इस क्वेश्चन को करते हैं। देखिए क्या प्रश्न है दोस्तों यहां पर, नीचे दिए गए निम्न विकल्पों में से वह शब्द चुनिए। दोस्तों इसके दो दो तीन तीन क्वेश्चन हम लोग करते जाएंगे और टाइप चेंज होता जाएगा, टाइप चेंज होता जाएगा। चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। दोस्तों अभी जो आगे प्रश्न आने वाले हैं ना, हमें वो टॉपिक करना है जो नहीं बनाया जा सकता, के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता है। तो चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए बताइए साथियों, जो नहीं बनाया जा सकता है, इंपैसनेबल, इंपैसनेबल से कौन सा ऐसा शब्द है दोस्तों जो नहीं बनाया जा सकता। फटाफट साथियों क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हुए आज हम लोग कोडिंग डिकोडिंग को कंप्लीट कर देंगे। कैलेंडर मैंने पढ़ा दिया है। हाँ देखिए दोस्तों इम्पैसिबल, देखिए तो I M P A double S A B L E, तो ये तो बन जाएगा, ये तो ऊपर वाले लेटर्स अक्षर से बन जाएगा। साथियों जल्दी से बताइए इम्पॉसिबल, देखिए I M P O double S I B L E impossible भी बन जाएगा, पर सी क्यों नहीं बनेगा। देखिए शालिनी राठौड़ कर रही है बी, तो दोस्तों बी बिल्कुल बन रहा है। कौन सा नहीं बनेगा, कौन सा नहीं बनेगा साथियों ऊपर दिए गए वर्ड्स के जो लेटर है ना उससे नीचे वाला कौन सा नहीं बनेगा और क्यों नहीं बनेगा, जल्दी से बताइए क्यों नहीं बनेगा साथियों, कौन सा वाला आंसर हो जाएगा इसका? तो सी आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों यहां पर देखेंगे इम्पैसिव में वी है, वी जो कि ऊपर वाले वर्ड में नहीं है। बिल्कुल वी जो है ना साथियों, यहां पर देखिए वी जो है वो ऊपर वाले में नहीं है, आंसर सी हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया साथियों, question number second, question number second दोस्तों, जितने भी आज क्वेश्चन हैं वो सब आप कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि सभी एग्जाम के लेवल के क्वेश्चंस हैं और सब यूपी में आए हुए एग्जाम्स के क्वेश्चन हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है? इनडिटर्मिनेट। इनडिटर्मिनेट क्या आंसर होगा? हाँ बी नहीं रहेगा, बिल्कुल बी वी नहीं था इसीलिए वो नहीं बन सकता था, बिल्कुल सही। रविंद्र सिंह, रविंद्र जी स्वागत है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड बताइए, इनडिटर्मिनेट। तो दोस्तों डिटरमाइन, देखिए ना D E T E R M I N और ई, ये तो बन जा रहा है, ये तो बन जा रहा है, पर दोस्तों R E T, R E T I N पर यू, साथियों यहां पर कौन सा वाला है? देखिए तो यहां पर कौन सा वाला है, एक लेटर यू है जो कि आपको ऊपर नहीं मिल रहा है। आंसर कौन सा होगा? बी। ये जो वर्ड है वो नहीं बन सकता। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बच्चे, बिल्कुल आप सही जा रहे हो। तो आज आप देखिए कि सारे प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि दोस्तों कई दिनों से दो क्लासेस बिल्कुल कोडिंग डिकोडिंग की हुई। अब अगले दिन दोस्तों आप देखेंगे बृहद और लघु और रैंकिंग से रिलेटेड प्रश्न करवाने वाला हूं मैं। हाँ तो आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आ जाइए, ट्रांसपोर्ट। बस ये तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, तीन तीन चार चार क्वेश्चन हम लोग हर टाइप का करने वाले हैं। तो ट्रांसपोर्ट S P O R T ये बन जाएगा, S T R A P ये भी बन जाएगा। बताइए आंसर कौन सा है और क्या कारण है साथियों, क्यों नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा दोस्तों? सी जो है ट्रस्ट नहीं बनने वाला है, ट्रस्ट नहीं बनने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें एक लेटर है साथियों, कौन सा? यू, जो कि ऊपर नहीं है। चलिए आगे, आर्किटेक्चर, बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर चार, आर्किटेक्चर।
हाँ आर्किटेक्चर दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर चार, T A C T, T A C T, ये तो बन जाएगा, चैट भी बन जाएगा, चैट भी बन जाएगा। पर साथियों फिर से देखिए, फिर से इसका जो आंसर है ना, फिर से इसका आंसर जो है वो सी है। दोस्तों यहां पर ओ मौजूद है जो कि ऊपर नहीं है, तो आंसर क्या होगा? टॉर्च हो जाएगा। चलिए सबने आंसर सही दिया होगा साथियों। अब देखिए दूसरा टाइप में आ जाते हैं, दूसरा टाइप, एक बार क्वेश्चन पढ़ लें साथियों। आज के जो भी थर्टी क्वेश्चंस है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कर भी सकते हैं। तो पेट का एग्जाम भी साथियों बिल्कुल देखिए आने वाला है एकदम, तो आप अब बहुत ही सीरियस होकर आपको पढ़ना होगा, है ना। तो चलिए दोस्तों, नीचे दिए गए निम्न विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों से बनाया जा सकता है, बनाया जा सकता है साथियों। देखिए क्वेश्चन नंबर, हाँ बताइए कौन सा बनाया जा सकता है, कौन सा बनाया जा सकता है साथियों। देखिए तो कैप्शन बनाया जा सकेगा क्या? ऑपरेशन में तो सी ही मौजूद नहीं है, ए तो नहीं बनेगा। नमस्कार प्रणाम साथियों, चलिए क्वेश्चंस जो है बहुत बढ़िया आ रहे हैं, आप इसको फटाफट इनके आंसर्स देखिए और आपको पता चल जाएगा कि रीजनिंग की तैयारी आपकी कैसी है। देखो रोटेशन, रोटेशन दोस्तों रोटेशन भी नहीं बनेगा, दो बार टी आ गया नहीं बनेगा। ऑप्शन बन जाएगा क्या? ऑप्शन जो है बन जाएगा। देखिए सभी बच्चों का आंसर है दोस्तों सी, सी होगा, O P T I O N. देखिए O P T I O N option. साथियों आंसर कौन सा हो जाएगा? सी आंसर होगा भाई। इनमें गलतियां दोस्तों बिल्कुल आपको परेशान कर देगी। अगर आप यहां गलती करोगे और अगर आपका मार्क्स एग्जाम में जाता है तो फिर आपको बहुत दिक्कत आने वाली है। हाँ चलिए साथियों आगे आइए, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
बच्चे अगर आप यहां देखेंगे तो दो टी है, दो टी यहां पर थोड़ी है, ये थोड़ी बनेगा। नेशन देखेंगे दो एन है, दो एन है, दो एन कैसे बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। एक बार आप एन ले लोगे, दो बार एन थोड़ी ना है यहां पर, ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन बनेगा। इस ऐसे क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए था, ऐसे क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए था। देखिए अगर आप देखेंगे फार्मर, दोस्तों फार्मर देखिए, तो देखो फार्मर में ई है साथियों और ऊपर ई नहीं है, ये नहीं बनेगा। कौन सा बनेगा इसमें देखिए, अगर आप देखोगे ना मोशन, मोशन बन जाएगा। देखो यार एम है, ओ है, टी है, आई है, ओ है और एन है, मोशन बन जाएगा। फायरमैन फिर से नहीं बनेगा, ई आ गया, कैसे बना लोगे आप? नेम देखो ई आ गया, नहीं बनेगा। आंसर कौन सा होगा? बी आंसर हो जाएगा। हाँ बताइए साथियों क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर क्या है? 12 लिखा हुआ आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। चलिए देखिए दोस्तों डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन में बताइए क्या आंसर होगा। दोस्तों सी है, यहां सी है, कहां से आ जाएगा भाई, ये नहीं बनेगा। नेशनल है, नेशनल बन जाएगा क्या, तो N A T I O N यहां तक तो है, नेशनल तो है, ए एल, तो दोस्तों ये भी नहीं बनेगा क्योंकि यहां पर एल आ गया, एल आ गया, ये भी नहीं बनेगा। अच्छा टर्मिनेटेड हो जाएगा क्या? देखिए कई बच्चे दोस्तों नेशनल, अरे भाई नेशनल, नेशनल नहीं होगा, इसमें एल है, एल यहां मौजूद थोड़ी ना है ऊपर। टर्मिनेटेड देखिए, टर्मिनेटेड देखो T E R M I N A T और दोस्तों ई डी, टर्मिनेटेड बन जाएगा, सी आंसर होगा। ये कौन से एग्जाम में नहीं आया बताइए? आर ओ आर ओ में नहीं आया है, पीसीएस में नहीं आया है, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर में नहीं आया है, जेल वार्डर के एग्जाम में नहीं आया। दोस्तों हर क्वेश्चन, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन होता है, एसआई तक के एग्जाम में, कांस्टेबल तक के एग्जाम में इस पर क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़िए साथियों और बताइए इस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 13। हाँ बिल्कुल बहुत इजी है निधि यादव, अब आप आगे चलिए, देखिए आपको सब तरह के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, अभी तो स्टार्ट ही हुआ है सिर्फ।
तो देखेंगे आप यहां पर साथियों ये ही बड़े आराम से बन जाएगा E X P I R E. चलो तो हमारा आंसर तो यही हो जा रहा है, यही अभी आंसर कर देते हैं, ठीक है। एक ऑप्शन यहां पर छूट गया है बट आंसर पहला ही है, ठीक है साथियों, आंसर पहला ही है। चलिए हाँ, ये लास्ट क्वेश्चन है साथियों, देखिए इस वाले टाइप का, फिर हम लोग टाइप चेंज कर देंगे। देखो नोन बन जाएगा क्या, देखो आप देखोगे एन दो है, एन यहां पर साथियों दो है और ऊपर एन सिर्फ एक है, ए तो नहीं बन रहा है। सही सही आंसर फटाफट बता दीजिए। चलिए अभी दोस्तों देखिए इसके बाद, इसके बाद आप देखेंगे बहुत अच्छे प्रश्नों को मैंने यूपी में जितने एग्जाम्स हुए हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है उन एग्जाम्स के क्वेश्चंस को कहीं ना कहीं रेफरेंस के तौर पर लिया जाता है। तो गोडाउन देखेंगे दोस्तों, जी ओ डी ओ, दो बार ओ है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। वंडर देखते हैं, W O N D E R, R नहीं है साथियों, आर नहीं है, सी भी नहीं होगा साथियों। कौन सा वाला हो जाएगा, गोल्डन हो जाएगा, ठीक है ना, गोल्डन हो जाएगा। चलिए फटाफट साथियों एक बार टाइप हम लोग चेंज करते हैं, इसके बारे में आपको सारा इंफॉर्मेशन है दोस्तों। देखिए आप ये परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों डिक्शनरी सीक्वेंस में, डिक्शनरी सीक्वेंस का क्वेश्चन दोस्तों हमेशा आया है, ठीक है। तो डिक्शनरी सीक्वेंस के क्वेश्चंस को फटाफट कर लेते हैं और ये भी प्रैक्टिस अभी कर लेते हैं, ठीक है, कोडिंग डिकोडिंग में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बताइए कौन सा वाला आंसर होगा। चलिए देखिए साथियों बताइए। अच्छा आपको क्या ये पता है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन में देखेंगे ना आप, आगे के कुछ वर्ड बिल्कुल आपको सेम मिलेंगे, आगे के कुछ लेटर्स बिल्कुल सेम मिलेगा। देखो ना दोस्तों, अगर आप देखोगे S P I N, S P I N दोस्तों, S P I N, S P I N, तो जो सेम है ना उसको पहले आप हटा दीजिए, जो सेम है उसको पहले आप हटा दीजिए। जिनको पता है बहुत अच्छे साथी हो, जिनको नहीं पता है देख लें एक बार। देखो एस पी I N यहां तक दोस्तों आपको देखो सब में मिल रहा है, तो जो सेम होता है ना उससे हमारे आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे हमारे आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे ना साथियों, अब अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे तो सबसे पहले ए आएगा, सबसे पहले ए आएगा। इसका मतलब दोस्तों ऑप्शन बी से स्टार्ट होगा।
चलिए बहुत लोग आंसर कर रहे हैं दोस्तों, देखो बी से स्टार्ट हो गया, ठीक है ना, तो ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं है। अब देखो ए और ई है, ए और ई, तो दोस्तों या तो ए होगा या तो ई होगा। देखो पहले डी आ जाएगा, पहले डी आ जाएगा, इसका मतलब दोस्तों बी के बाद ई ऑप्शन होगा, ई के बाद पहले डी आएगा बाद में ई आएगा। तो बी के बाद देखो ये बी आ गया पहले और उसके बाद ये ई आ गया, किसमें, ये वाला, इसको काट दीजिए। तो 19 का ए आंसर होगा, डी बताने वाले बी बताने वाले दोनों गलत बता रहे हैं, ए आंसर होगा। बोलो दोस्तों क्लियर है क्या, B E A D C. चलिए जिनका गलत है साथियों पर देखिएगा क्यों गलत हुआ। इसमें दोस्तों देखिए पहले जो कॉमन है, पहले जो कॉमन है उसको हटा देते हैं। कॉमन कौन सा है अगर आप देखेंगे दोस्तों बहुत सिंपल, देखो बीयूटी से कोई मतलब नहीं, बीयूटी से कोई मतलब नहीं, बीयूटी हमारे क्वेश्चन में कहीं से भी इंपॉर्टेंस नहीं रखता दोस्तों। बीयूटी जो है ना सब में है, तो सब में है तो इसको हटा देते हैं बीयूटी। अब अगर आप देखेंगे ना दोस्तों तो सबसे पहले सी आएगा, सबसे पहले सी आ जाएगा। देखो सबसे पहले ये सी आ जाएगा, तो सी वाला ऑप्शन होगा, इसको हटाइए, इसको हटा दीजिए, ठीक है, सबसे पहले सी वाला आ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, सी के बाद देखिए टी थोड़ी ना आएगा, सी के बाद दोस्तों देखो बी आएगा, ये वाला आएगा, सी के बाद एल आएगा, एल, एल के बाद, तो सी के बाद अगर बी आ गया, सी के बाद बी आ गया तो ये ऑप्शन हो जाएगा, इसको हटा देते हैं। बहुत बढ़िया साथियों, देखिए 20 का सी काफी लोग कर रहे हैं, पर दोस्तों एक आध जो लोग गलती कर रहे हैं ना उनको दिक्कत होने वाली है। यहां पर 20 का सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए एक क्वेश्चन और आ गया, इसमें मैं क्या कह रहा हूं आप क्या देखिए, कुछ लेटर सब में आगे कॉमन है, कुछ लेटर सबसे सब में आगे कॉमन है साथियों। कौन सा कॉमन है आप देखो, सी आर यू से क्या मतलब है, सी आर यू आप हटाने के बाद अपने क्वेश्चन को देखना स्टार्ट करिए। तो सबसे पहले आप सी आर यू तक हटा दीजिए। अब आप डिक्शनरी में ये देखोगे एम पहले, एस पहले, आई पहले, डी पहले कि पी पहले। तो भाई सभी लोगों को पता है कि पहले तो डिक्शनरी में डी वाला आएगा, तो सबसे पहले डी ले लेते हैं, डी वाला आ गया। उसके बाद आप देखो दोस्तों I, S, M और पी में आई वाला सबसे आएगा, इसका मतलब डी के बाद ए आएगा, इसको हटा दीजिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे दोस्तों, देखो ये ए को हटा दिया, एस, एम और पी में तो पहले एम आता है तो डी ए ई हो जाएगा, इसको हटा दीजिए।
उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों पी आएगा, उसके बाद एस आएगा, तो D A E B, B के बाद क्या होगा, सी होगा। यार इसमें भी कंफ्यूजन है क्या, D A E B C, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्लियर है दोस्तों? देखिए देखिए मैं देख पा रहा हूं बहुत लोगों ने बी आंसर किया है, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए साथियों अब देखिए अपने टाइप चेंज करते हैं। देखिए यहां पर अभी एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं, उसके बाद टाइप में चेंज करता हूं साथियों, ठीक है। यार अगर यहां भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात ही नहीं है। अगर इतना बोलने के बाद भी समझ में नहीं आ रहा है कि साथियों आर यू एम जो है कॉमन है, तो दोस्तों फिर आप को कैसे समझाया जाए बताइए। आर यू एम सब में है तो आर यू एम से क्या मतलब होगा, कोई मतलब नहीं होगा। अब शॉर्टकट कहता है दोस्तों आर यू एम के बाद क्या है, तो ए है, तो सबसे पहले बी आ जाएगा, सबसे पहले बी आ जाएगा, सबसे पहले बी आ जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों तो देखो ए है और डी है, तो ए और डी में देखिए यहां आई है यहां बी, तो पहले तो ए आएगा ना, तो बी के बाद ए, बी के बाद ए, सीधा आंसर कर लेते हैं। क्लियर है दोस्तों? चलिए अब आप देखें दोस्तों, यहां देखिए टाइप थ्री अलग टाइप आ गया। अब ये क्वेश्चन का आंसर अब आप देखना साथियों कि इन दसों क्वेश्चंस में आप कितना आंसर सही दे पा रहे हो। चलिए बताइए साथियों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ए टी बराबर 20, बी ए टी बराबर 40, तो सी ए टी बराबर क्या होगा? अब जो लोग साथियों इस क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे हैं तो एक बार जरूर दोस्तों आप इनको प्रैक्टिस कर लीजिए। तो अगर आप यहां देखो ना साथियों तो ए बराबर और वन, तो ए का वन होता है, टी का 20 होता है, मल्टीप्लाई कर दे 20 हो जाता है। चलिए बहुत लोग कर रहे हैं आंसर बिल्कुल सही दोस्तों। देखो सी का जब आप करना चाहो, अच्छा बी ए टी का two into one into twenty, और आपको पता है दोस्तों इनके पोजीशन तो यहां 40 हो गया। चलिए तो दोस्तों तीन हो गया, एक हो गया और 20 हो गया, तो साथियों क्या हो जाएगा, 60 आंसर हो जाएगा, 60 आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जेल वार्डर के पेपर पे भी दोस्तों देखिए यूपी जेल वार्डर का पेपर पे भी ये क्वेश्चन था।
हाँ मल्टीप्लाई किया है, बट चलिए देखते हैं अब कितने बच्चे इसका आंसर बता रहे हैं, कितने लोगों को इसका आंसर पता है कि अगर होटल को 12 लिखते हैं तो लैम्ब को इस कोड में क्या लिखेंगे। चलिए देखो कितने बच्चे इसका सही आंसर करें। अमित यादव 10 नहीं है, नंदू सिंह 9 भी नहीं है, अमित यादव 10 कर रहे हैं, गलत है। बताइए इसका सही आंसर क्या है। देखिए यहां से आपको अपना लेवल पता चल जाएगा क्योंकि ये सब आए हुए क्वेश्चन हैं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है साथियों, अगर नहीं पता है थोड़ा सा नोट करिएगा, दिमाग में रखिएगा। देखो होटल में, होटल में बच्चे देखो एच का 8, ओ का 15, टी का 20, ई का 5 और एल का 12। देखो 20 और 15 35, 35 और 8 43, 43 और 5 48, 48 प्लस 12, देखो ये 60 हो गया, 60। बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है। अच्छा नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं? 5 है, 1 2 3 4 5 है। तो दोस्तों 60 को 5 से भाग दे दीजिए, 12 आ जाएगा। क्या ये लॉजिक क्लियर हो गया? क्या ये लॉजिक क्लियर हो गया आपका? क्या ये लॉजिक क्लियर हो गया है? जिनको बच्चों नहीं क्लियर था, जो 10 आंसर दे रहे थे गलत हो जाएगा, 7 आंसर है। इंपॉर्टेंट लॉजिक है। देखिए एक से एक क्वेश्चंस अब आपको मिलेंगे, बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस मिलेगा, अलग अलग तरीके से आपको रीजनिंग सोचनी होगी इनमें। बताइए साथियों क्लियर हो गया क्या? क्लियर हो गया। यहां सब क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। क्लियर साथियों? देखो एल का, एल का कितना होता है 12, ए का कितना होता है 1, एम का कितना होता है 13 और बी का कितना होता है 2। साथियों सभी को उठा के जोड़ दीजिए, सभी को उठा के जोड़ने से कितना मिलेगा? 28 मिलेगा। टोटल कितना है? 4। भाग दे दीजिए साथियों, कितना आ जाएगा? 7 आ जाएगा। अरे अभी आपका दिमाग हिल जाएगा, बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, अभी आप देखते जाइए, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न आएंगे। आपको लगेगा कि भाई ये सारे प्रश्न जो है एक बार एक वीडियो में मिल गया, बहुत सारे लॉजिक नए सीख गए।
देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं जो बता रहा हूं दोस्तों, आप सारे वीडियोस अगर आप देख रहे हैं तो मैं आपको कई बार बताता चल रहा हूं कि ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए, ये आपसे बन जाना चाहिए, तो आपको ये दिमाग में रखना होगा। दीप शिखा रंजन 54 तो नहीं है, 54 तो नहीं है। लक्ष्मी कुशवाहा 56, प्रवेश कुमारी 54 तो नहीं है भाई। अनिल यादव भी गलत बता रहे हैं। क्या लॉजिक है इसका, कौन बताएगा इसका लॉजिक क्या है? चलिए बहुत लोग सही अब आंसर बता रहे हैं दोस्तों, देख के बाद बताइए, अपना बताइए। देखो जी का, और सीखते जाइए दोस्तों। देखो जी का सेवन होता है, ओ का पंद्रह होता है, बट अगर आप इनका अपोजिट निकाल लोगे ना, अपोजिट अपोजिट साथियों इसका बीस हो जाता है, इसका बारह हो जाता है। अब दोनों को अगर आप ऐड कर दो, अब दोनों को ऐड कर दो ना साथियों, तो थर्टी टू हो जाता है, थर्टी टू हो जाता है। हाँ जी बिल्कुल अपोजिट एडिशन हो रहा है दोस्तों। सी का एस एच ई, शी, शी का देखेंगे आप, एस एच ई का कितना दिया दोस्तों, 49 दिया हुआ है। देखो एस का दोस्तों 19 होता है, 19, एच का 8 होता है, ई का 5 होता है, तो इसका कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। इसका कितना हो जाएगा, 19 हो जाएगा। इसका कितना होगा, 22 हो जाएगा। जोड़ दीजिए दोस्तों, 22 और 8 देखेंगे आप 30, 30 और 19 तो 49 हो जाएगा। तो बताइए साथियों आंसर क्या है? अब आंसर सबको क्लियर है क्या? सम का मैं सीधा सीधा अगर अपोजिट लिख दूं ना, अपोजिट लिख दूं तो ये 8, ये 12, ये 14 और ये 22, अपोजिट लिख दिया है मैंने। तो 22 और 8, 30, 40, 52, 52 प्लस 14, सॉरी 42 प्लस 14, 56 आंसर हो जाएगा। 56 आंसर है। चलिए कई बच्चों को मैं देख रहा हूं 56 आंसर किया है, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 4, गजब के सवाल अभी आपको आगे मिल जाएंगे, आप थोड़ा सा वेट करिए, देखिए आपको आगे बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न मिल जाने वाले हैं।
बताइए साथियों, सन को कह रहा है, सन को नाइन, फ्लावर को थर्टी सिक्स, तो सन फ्लावर का क्या होगा? क्या लॉजिक है बच्चे बताइए, किस लॉजिक से इसका आंसर हो रहा है? देखिए बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। देखिए दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चंस बिल्कुल आपको मिल जाएगा साथियों। अगर आप देखिए सन, सन जो है इसमें टोटल कितने लेटर है? थ्री, थ्री का स्क्वायर कर दे दोस्तों कितना होगा? नाइन हो जाएगा। चलिए फ्लावर देखेंगे दोस्तों, फ्लावर, फ्लावर अगर आप देखेंगे तो इसमें दोस्तों छह का, छह का स्क्वायर कर देंगे थर्टी सिक्स हो जाएगा। सनफ्लावर नाइन है, नाइन का स्क्वायर कर दीजिए दोस्तों एट्टी वन हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा। तो कल जो है ना हम लोग बृहद और लघु वाले क्वेश्चन और क्रम वाले क्वेश्चन बिल्कुल मैं कल स्टार्ट कर दूंगा, और वो आप देखेंगे कि मैं दो क्लासेस में बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस उसमें आपको कराऊंगा। हाँ साथियों ये सभी को क्लियर हो गया होगा, कर दिया हो गया। हाँ बिल्कुल स्क्वायर था। चलिए आंसर बताइए दोस्तों। देखो ये टाइप तो कॉमन है, बट साथियों जो आया है तो हम लोग को ये भी सीख लेना है। देखो नॉट बोल रहा है, आप देखेंगे एन ओ टी का सारे लेटर्स इसमें मौजूद हैं, सारे लेटर्स इसमें मौजूद है दोस्तों। देखो एन का टू, एन का टू हो जाएगा। अच्छा दोस्तों ओ का एक दो तीन चार पांच, तो दोस्तों ओ का पांच, तो देखो ये आपका चौथे नंबर पे, ठीक है, एन ओ पांचवें नंबर पे है, चार है। और दोस्तों टी, टी का देख लोगे आप तीसरा है, और तीसरा यहां पर कौन है? नाइन है। तो ये याद रखिए दोस्तों टू फोर्टी नाइन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए बढ़िया साथियों, क्वेश्चन नंबर सात।
क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या है? हम्म, क्या बात है साथियों, क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सात में अगर आप देखोगे कैट, कैट में दोस्तों टोटल लिखेंगे दो टो, टोटल टोटल जो है दोस्तों तीन है, बट अगर वॉवेल देखेंगे तो दोस्तों वन है, तो वन बाई थ्री हो गया, वन बाई थ्री हो गया। बहुत अच्छे साथियों, यहां देखिए टाइगर, टाइगर में दोस्तों वॉवेल क्या है, दो है और टोटल कितने हैं, पांच है, तो दो बटा पांच हो गया। दोस्तों एलिफेंट में, एलिफेंट में देखेंगे दोस्तों तो तीन वॉवेल है और टोटल आठ है, थ्री बाई एट आंसर है, थ्री बाई एट। हाँ, vowel divided by total number. चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ साथियों देखिए, ये आपको यूपीएसआई में भी पूछा गया है दोस्तों, यूपीएसआई में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार सत्रह में, सीधा सीधा उस क्वेश्चन को वहां से उठाया है, यूपीएसआई का क्वेश्चन है। चलिए, कई बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। बच्चे क्या आंसर है बताइए। यूपीएसआई दो हज़ार सत्रह में आया हुआ प्रश्न था तो उसको यहां से लिया हुआ है दोस्तों। देखिए क्या लॉजिक है साथियों, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक होता है। देखो हॉट, हॉट दोस्तों यहां पर आप देखोगे ना एच ओ टी दोस्तों टोटल कितना है, यहां तीन है, तो लॉजिक है तीन का क्यूब प्लस तीन, दोस्तों सत्ताईस और प्लस तीन तो कितना हो गया, तीस हो गया। दो हज़ार सत्रह में दोस्तों इवनिंग वाले सेट में आया हुआ था, ठीक है। देखो यहां टीम, टीम दोस्तों देखेंगे टोटल, टोटल कितना है चार, चार का क्यूब प्लस चार करना था, चौसठ प्लस चार अड़सठ हो गया, अड़सठ हो गया। दोस्तों लेमन में देखो आप कितना, तो पांच, पांच का क्यूब प्लस पांच, दोस्तों पांच का क्यूब कितना एक सौ पच्चीस और प्लस पांच कर दीजिए एक सौ तीस। जितने बच्चों ने आंसर किया है बिल्कुल सही था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
देखो दोस्तों इंग्लिश में बोला करो तो देखो इंग्लिश में आ गया, आपको बताइए क्या आंसर है अब इसका। यदि एक निश्चित कूट भाषा में टोमेटो को दो छह चार एक दो छह लिखा जाता है, एन ई टी नेट को दोस्तों यहां पर पांच पांच दो लिखा जाता है, तो साथियों ट्रैक्टर का, ट्रैक्टर का क्या हो जाएगा, ट्रैक्टर का कोड क्या हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आने की संभावना भी है। तो इन सब लॉजिक को दोस्तों अगर आपको नहीं पता थोड़ा दिमाग में रखने की कोशिश करें इसको, ये एग्जाम सामने दोस्तों जितना आप ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे ये आपको फायदा होगा इसका। देखिए साथियों टोमेटो, देखो इनमें आपको एक चीज तो ध्यान में रखना पड़ेगा साथियों, टोमेटो जो है उसमें दोस्तों आप यहाँ 20 होता है, यहाँ 15 होता है, यहाँ 13, यहाँ 1, यहाँ 20 और यहाँ 15। दोस्तों यहाँ जो 20 है ना, देखो 2 प्लस 0 कर दो, 2 प्लस 0 करने से कितना होगा, 2 होगा। 15 है ना तो 1 प्लस 5 कर दो, 1 प्लस 5 करने से कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। 13 है ना दोस्तों तो 1 प्लस 3 कर दो, 1 प्लस 3 करने से कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अब देखो ये एक सिंगल है, जो सिंगल है दोस्तों उसको ऐसे उतार दो। अब देखो ये 2 और 0, तो दोस्तों 2 प्लस 0 करिए तो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। और दोस्तों ये 15 है तो 1 प्लस 5 कर दीजिएगा तो 6 हो जाएगा। देखिए यही वाला यहां पर दिया हुआ है 264126। क्या क्लियर है आपको, क्या क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गया क्या ये रूल समझ में आ गया? अब देखो ट्रैक्टर का, अब दोस्तों यहां पर थोड़ी ना आप वहां लिखोगे, आपको अगर ये पता है 20 होता है तो 2 हो जाएगा, 18 होता है तो 9 हो जाएगा, ये 1 होगा, ये 3 होगा, ये 2 होगा, ये 6 होगा, ये 9 हो जाएगा। तो 2 9 1 3, 2 9 1 3, 2 6 9, तो कौन सा वाला हो जाएगा दोस्तों, बी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों।
ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा उसी में चीजों को थोड़ा सा अलग से डिफरेंट किया है। कोमल कह रहा है दोस्तों के ओ एम ए एल, और कोड क्या बता रहा है उसका देखिए three one four, three one four six two बता रहा है, थ्री वन फोर सिक्स टू बता रहा है। तो बताइए क्या होगा। अब देखिए दोस्तों यहां पर फिर क्या है, पॉट है, P O T pot, pot को साथियों टू सिक्स सेवन बता रहा है, टू सिक्स सेवन बता रहा है। देखिए यहां पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है साथियों, बताइए आंसर बताइए कौन सा वाला इसका सही आंसर होगा। चलिए देखिए दोस्तों यहां पर अगर आप देखेंगे ना तो ग्यारह है, देखो one plus one, one plus one two यहां आ गया, पंद्रह है दोस्तों, एक प्लस पांच, एक प्लस पांच छह यहां आ गया दोस्तों, तेरह है, तीन और एक चार यहां आ गया, एक है तो सिंगल एक है तो यहां आ गया, ये बारह है तो दो और एक तीन यहां आ गया, यहां आ गया, ठीक है। अब दोस्तों यहां देखो पॉट में पी में सोलह होता है तो सोलह का एक छह सात यहां हो गया, पंद्रह होगा एक पांच छह होगा, बीस होगा तो टू प्लस जीरो टू हो जाएगा। हमें किसका करना है, टाइगर का करना है बच्चे, टाइगर का करना है। सबसे पहले ये बीस होता है तो यहां टू आ जाएगा, आई का नौ तो नौ को सिंपल लिख दीजिए, जी का सात सात लिखिए, ई का पांच पांच लिखिए, आर का दोस्तों अट्ठारह तो क्या होगा नौ होगा, nine five seven nine two, nine five seven nine two, answer दोस्तों डी हो जाएगा। बिल्कुल सबको ऐड करके दोस्तों रिवर्स हो गया था, रिवर्स हो गया था, रिवर्स हो गया था। हम्म, बताइए दोस्तों इसका आंसर बताइए। देखो कैप है, कैप है साथियों, देखो कैप है, फिर देखो रमन दिया हुआ था, रमन दिया हुआ था। अब लास्ट में दोस्तों कैपेसिटी का निकालना है, प्रश्न जो है एग्जाम का ही है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो इनके इन जैसे क्वेश्चंस के आने की संभावना होती है साथियों, ठीक है।
दोस्तों सी का तीन, ए का वन, पी का सोलह, सोलह और एक सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस होगा ना बच्चे, बटा दो कर दोगे ना तो देखो दस आ जाएगा, बटा दो कर दो साथियों दस आ जाएगा। ठीक है, देखो आर का अट्ठारह, एक, तेरह, एक और चौदह आ गया, अट्ठारह एक उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, बीस और चौदह, चौंतीस, thirty four, forty four, forty five, forty six, forty seven, forty seven बटा दो कर दो दोस्तों तो तेईस पॉइंट पांच आ जाएगा। देखिए दोस्तों कई बार पॉइंट देखकर फिर डर हो जाता है कि भाई क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा। ठीक है साथियों, तो इसमें हमें क्या करना है, तीन एक है, सोलह है, एक है, तीन है, नौ है, बीस है और पच्चीस है, twenty five, thirty five, forty five, देखो फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से एक कम fifty four, fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty eight और सोलह, फिफ्टी एट, सिक्सटी एट, seventy four, seventy five और थ्री, सेवेंटी एट आ गया दोस्तों। सेवेंटी एट बाई टू कर देंगे साथियों तो देखो टू थ्री जा सिक्स, टू नाइन जा एटीन, थर्टी नाइन जितने बच्चों ने किया है उसका आंसर बिल्कुल ठीक है। तो थर्टी नाइन होगा, थर्टी नाइन है, थर्टी फाइव आंसर नहीं था। चलिए साथियों ये तो देखते ही आंसर हो गया होगा, बताइए क्या आंसर है। चलिए दोस्तों आपको ये पता है, देखिए देखिए दोस्तों रीजन में अगर आप देखेंगे तो one two three four five six, six minus one, six minus one तो क्या हो जाएगा दोस्तों, फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो सभी को इसका आंसर पता हो गया है दोस्तों। देखिए गवर्नमेंट है, आंसर क्या है, गवर्नमेंट है। ठीक है साथियों, गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट में दोस्तों जितने हैं उस पर माइनस वन कर दे तो हमारा आंसर मिल जाएगा नाइन मिल जाएगा। ठीक है साथियों, अच्छा अब देखिए दोस्तों एक चैलेंज वाला क्वेश्चन है, देखना चाहता हूं मैं कितने लोगों को ये पता है। दोस्तों इससे हाई लेवल क्वेश्चन फिर कोडिंग डिकोडिंग में नहीं आ सकता, इससे हाई लेवल क्वेश्चन नहीं आ सकता। अब दोस्तों अगर आपका दिमाग नहीं चल रहा होगा ना तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि आखिर क्या पूछना है। तो ठंडे दिमाग से पहले एक बार क्वेश्चन समझिए, कमेंट जल्द करने की कोई जल्दबाजी नहीं है। ठीक है, चलिए अब मैं क्या पूछ रहा हूं पहले आप इतना इजी है। P Q plus R S दोस्तों देखो पहले आप एक बात ध्यान से समझिए, ठीक है। देखो दो ऐसे साथियों ये सब वेरिएबल है। वेरिएबल क्या होता है? जिनके मान क्या होते हैं, चेंज होते हैं। जिनके मान क्या होते हैं साथियों, चेंज होता है। PQ plus R S is equal to T U V। समझिएगा आराम से, पहले क्वेश्चन समझिए दोस्तों, फिर अगर नहीं होगा मैं समझा दूंगा, बट फिर इससे हाई लेवल के प्रश्न नहीं होंगे दोस्तों। अब आप यहां समझिए, कह रहा ना द वैल्यू ऑफ, मैं समझा भी रहा हूं, the value of u is equal to zero, is equal to zero. U का मान, u का मान जीरो है, जीरो कह रहा हूं बच्चे, जीरो शून्य है, ठीक है, u का मान शून्य है, ठीक है ना। The value of u is equal to zero. देखो साथियों, A B is a prime number, A B is a prime number. दोस्तों प्राइम नंबर आपको पता है क्या? अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, ठीक है साथियों, अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है दोस्तों, अभाज्य संख्या कहते हैं। A B is a prime number, ठीक है। देखो कितने लोग बता सकते हैं। P Q plus R S नीचे आ रहा है दोस्तों टी यू वी। अरे भाई सब संख्या होंगे, सब क्या होंगे तो दोस्तों सब संख्या होगा, ठीक है। अब आप यहां देखो, अब आप यहां देखो, मैं ये क्या कह रहा हूं दोस्तों, sorry, P Q is a prime number, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहां पर मैं कह रहा हूं जो आप डिजिट्स यूज करोगे, जो आप डिजिट्स यूज करोगे ना दोस्तों, वो one two three four five six है, ठीक है। इससे फिर साथियों टफ क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। हाँ, डिजिट साथियों आपको यही करना है, देखो वन टू थ्री फोर five six, ठीक है। और दोस्तों अब एक बात सुन लो, सभी every alphabet has a unique value, every alphabet has a unique value. सभी अल्फाबेट का दोस्तों एक यूनिक वैल्यू है। अरे यार थोड़ा सा रुको तो, पहले ही बता रहा हूं, समझ में नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा तो तुमसे बनेगा क्या, पहले आप ध्यान तो दो मैं क्या बोल रहा हूं कि यहां एक एडिशन हो रहा है जिसमें दोस्तों कुछ कंडीशंस दिए हुए हैं। क्या कंडीशन है? तो the value of u is equal to zero, u का वैल्यू जो है ना साथियों वो जीरो है। ये जो PQ है ना एक प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है साथियों, ठीक है। अब आप यहां देखिए दोस्तों, डिजिट्स जो यूज होगा इसमें क्या one two three four five six होगा, और every alphabet has a unique value, every alphabet has a unique value. क्या है क्वेश्चन दोस्तों? Find the value of, तो देखिए कितने लोगों को समझ में आ रहा है। Find the value of C plus two D. दोस्तों ये भी कोडिंग डिकोडिंग का ही प्रश्न है, खुद से करिए दोस्तों, दूसरे का मत देखिए और देखिए क्या आप इसको बना पा रहे हो, खुद से करिए। हाँ देखो सिंपल हो रहा है एक एडिशन जिसमें u का वैल्यू मालूम है जीरो, कह रहा है PQ जो है ना एक प्राइम नंबर है जो कि अभाज्य संख्या होता है। जो डिजिट्स आपको यूज करना है ना इन्हीं को इस्तेमाल करना है। यहां पर मैं कह रहा हूं हर अल्फाबेट का एक यूनिक वैल्यू है, हर अल्फाबेट का एक यूनिक वैल्यू है। Every alphabet has a unique value, ठीक है। Find the value of C plus two D. दोस्तों C plus टू डी का मान क्या है, C plus टू डी का मान क्या है? देखो कितने लोग इसका आंसर सही बताएंगे मुझे। ओहो यार, यहां पर ए बी सी डी, यहां पर पी क्यू है, आर प्लस टू एस, हाँ आर प्लस टू एस का मान क्या है? हाँ, इनका साथियों आपको वैल्यूज खाली खोजना है कि किस तरीके से हम लोग इसमें पुट कर सकते हैं। चलिए, बहुत लोग 11 आंसर कर रहे हैं। क्या है दोस्तों u का मान, देखो हिंदी में मैं बोलूं दोस्तों तो u का मान शून्य है, PQ जो है ना एक अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या, PQ एक अभाज्य संख्या है। कहता है जो आप डिजिट्स इस्तेमाल करोगे, यहां आप भाई अल्फाबेट थोड़ी इस्तेमाल करोगे, आप डिजिट्स इस्तेमाल करोगे, उनका वैल्यू क्या है दोस्तों वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ही करना है। और हर अल्फाबेट का एक यूनिक वैल्यू है, हर अल्फाबेट का एक यूनिक वैल्यू है। यही तो दोस्तों कैसे रखना है वो आपको सोचना है कि यहां u का वैल्यू जीरो आ जाए और PQ क्या बन जाए दोस्तों, एक अभाज्य संख्या बन जाए।
चलिए देखेंगे दोस्तों, कोई बात नहीं, आपसे नहीं बनेगा, आप इसको आराम से समझिएगा। बट मैंने कहा कि दोस्तों मैं एक क्वेश्चन आपसे हाई लेवल का पूछ रहा हूं। देखो साथियों, मैं दोबारा एक बार बताता हूं, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अगर आप ट्राई कर सकते हैं तो बच्चे बिल्कुल ट्राई करिए, इसमें इतना ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैंने पहले ही कह दिया था, एक हाई लेवल का क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं। P Q plus R S T U V आ रहा है, यू का वैल्यू क्या है साथियों, जीरो है। यू का वैल्यू क्या है, जीरो है, ये दे चुका है। अब आप देखिए यहां कह रहा है जो पी क्यू पूरा है ना, पूरा पूरा पी क्यू एक प्राइम नंबर होगा। क्या होगा साथियों, एक प्राइम नंबर होगा जो या तो खुद से कटेगा या वन से कटेगा। अब आप देखिए, अब दोस्तों इसमें अल्फाबेट में एक दो तीन चार पांच छह सात, यू का मान जीरो है और one two three four five six use करना है, तो बचे छह में साथियों आपको one two three four five six इस्तेमाल करना है, ठीक है। अब देखिए साथियों, जब आपसे यहां पूछ रहा है find the value of R plus two S, तो आर का वैल्यू अगर पता चल जाए और एस का वैल्यू आपको पता चल जाए दोस्तों, आर प्लस टू एस निकल आएगा। चलिए अब देखिए साथियों, मैं आपको एक बात बोलूं, अगर मैं आपको सॉल्व कराऊं तो मैं आपसे एक बात अगर पूछूं कि साथियों यू का वैल्यू जीरो आने के लिए, यू का वैल्यू जीरो आने के लिए आप पी और आर में क्या क्या रख सकते हैं, जल्दी से ये बता दो दोस्तों। यू का वैल्यू जीरो आने के लिए, यू का वैल्यू जीरो आने के लिए पी और आर में, पी और आर में क्या क्या रख सकते हो, आप मुझे ये बता दो। जिसको ये बात समझ में आ गई दोस्तों, जिसको ये बात समझ में आ गई, देखिए क्वेश्चन में मजा तो बहुत आएगा, मजा बहुत आ जाएगा अगर आप समझ जाओगे तो, अगर आप समझ जाओगे तो। मैं कह रहा हूं दोस्तों, अगर आपको u का वैल्यू जीरो लेना है तो आप मुझे यह बता दो कि दोस्तों one two three four five six में p और r का मान कौन से दो नंबर होंगे, कौन से दो नंबर होंगे, बस आपसे यही पूछा है।
देखो बहुत बढ़िया बता रहे हैं, बच्चों का दिमाग चल रहा है, बिल्कुल बिल्कुल दिमाग चल रहा है। वो कह रहे हैं सर सर इसका आंसर या तो देखो, या तो दोस्तों P का मान, या तो P का मान चार होगा और R का मान छह होगा। जब जोड़ेंगे ना साथियों, जब जोड़ेंगे तो दस होगा। और दूसरा एक केस क्या होगा कि P का मान छह हो और नीचे चार हो, जोड़ेंगे तो दस होगा। बोलो दोस्तों ये बात समझ में आई है क्या? ये बात क्लियर है क्या? ये बात क्लियर है तो जल्दी से बता दो, क्योंकि अगर आप ये समझ गए, ठीक है ना, तो एकदम इससे हाई लेवल के फिर क्वेश्चंस नहीं होते हैं। जो आप कह रहे थे कि सर कुछ क्वेश्चन का लेवल बढ़ाइए, तो मैंने एक लेवल बढ़ा के ये क्वेश्चन पूछ दिया आपसे। बोलो दोस्तों ये क्लियर है क्या? अगर ऊपर चार नीचे छह तो जोड़ेंगे तो दस आएगा। P की वैल्यू चार, आर की वैल्यू छह, जोड़ दिया तो दस आ गया, U का वैल्यू जीरो आएगा। यहां तक क्लियर है तो मैं आगे चलूंगा। बच्चे देखो ये पूरा PQ, पूरा PQ जो है ना, पूरा PQ प्राइम नंबर है, पूरा PQ प्राइम नंबर है। अगर मैं इसका एग्जाम्पल बोलूं, अगर मैं इसका एग्जाम्पल बोलूं 37, 19, ये सब पूरा पूरा क्या है? प्राइम नंबर है। 17, ये सब क्या है? प्राइम नंबर है। 61, ये सब क्या नंबर है? प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है। तो पूरा PQ प्राइम नंबर है, अलग अलग प्राइम नंबर नहीं है। P तो प्राइम होगा तो चार कैसे? अरे आप पहले यहां समझो, पूरा PQ प्राइम नंबर मैंने बोला है, अलग अलग प्राइम नहीं बोला है। तिलक राम जी पहले क्वेश्चन समझ लो, आशुतोष उपाध्याय भाई पहले क्वेश्चन समझ लो। PQ is a prime number, हमने ऐसे नहीं कहा P and Q are prime numbers, ये मैंने नहीं बोला है। हाँ, अब देखना दोस्तों, यहां पर देखो, देखो हम लोगों ने क्या क्या इस्तेमाल कर लिया, चार छह एक और जीरो। देखो चार का इस्तेमाल हो गया है, चार का इस्तेमाल हो गया है, छह का इस्तेमाल हो गया है, एक का इस्तेमाल हो गया है। एक देखो यहां आ गया, चार और छह देखो यहां आ गया, यहां आ गया। इसका मतलब दोस्तों यहां पर क्या होगा, एक आ गया।
अब देखिए साथियों, अब अगर हम लोग यहां पर, यहां पर का आंसर निकाले, इधर इधर किसकी, Q का, Q का आंसर निकाले, P का वैल्यू चार तो Q का वैल्यू क्या होगा? तो दोस्तों या तो दो होगा, या तो तीन होगा, या तो पांच होगा। भाई यहां चार के साथ, चार के साथ PQ क्या बनेगा, PQ क्या बनेगा? तो PQ में P अगर चार होगा तो Q का क्या क्या आ सकता है, दो तीन पांच, मतलब या तो बयालीस या तो तैतालीस और साथियों या तो पैंतालीस। बोलो ये क्लियर हो रहा है? यही तीन नंबर बन सकते हैं। और दोस्तों अगर छह लेके चले, छह लेकर चलते हैं दोस्तों क्या नंबर बन जाएगा, PQ में क्या नंबर बनेगा, या तो बासठ या तो तिरसठ या तो पैंसठ। भाई छह से ये तीन नंबर बनेगा और दोस्तों चार से ये तीन नंबर बनेंगे। हाँ दिमाग तो घुमा ही दिया है बहुत लोगों का। अब साथियों आप मुझे बताओ बयालीस तैतालीस पैंतालीस और बासठ तिरसठ पैंसठ में प्राइम नंबर कौन सा है, प्राइम नंबर कौन सा है, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। इस तीन नंबर पर, इस तीन नंबर पर प्राइम नंबर कौन सा है आप मुझे बताओ। बयालीस तैतालीस पैंतालीस बासठ तिरसठ पैंसठ, प्राइम नंबर कौन सा है, what is the prime number? तो अगर आप देखोगे ना बयालीस प्राइम नंबर नहीं है, टू से कट जाता है। पैंतालीस प्राइम नंबर नहीं है, पांच से कट जाता है। 62 किसे कहते हैं प्राइम नंबर? भाई 62 प्राइम नंबर नहीं है। 63 तो देखो थ्री से कट गया, सेवन से कट गया, नाइन से कट गया, 63 भी प्राइम नंबर नहीं है। कौन बताएगा साथियों इनमें प्राइम नंबर कौन सा था, प्राइम नंबर कौन सा था? प्राइम नंबर साथियों आपको इसमें एक ही है, क्या है, 43 है, 43 है। इसका मतलब साथियों यहां पर 3 जो है ना 43 होगा। देखो P का मान 4 और Q का मान 3, 43 जो है ना, 43 जो है वो कैसा नंबर निकल कर आया, प्राइम नंबर निकल कर आ गया है। अब भी अगर समझ में नहीं आया तो कोई बात नहीं साथियों, तो फिर तो नहीं समझ में आएगा।
फिर तो नहीं समझ में आएगा। इसका मतलब दोस्तों ये बनेगा, ये वाला पॉसिबल नहीं है। छह से P का वैल्यू छह कभी भी नहीं होगा, P का वैल्यू कभी भी छह नहीं होगा। देखो दोस्तों, तो देखो हम लोगों ने थ्री का भी इस्तेमाल कर लिया, हम लोगों ने थ्री का भी इस्तेमाल कर दिया। अब दोस्तों यहां देखो एक नंबर यहां पर आएगा और एक नंबर यहां पर आएगा। ये दोस्तों किसके लिए आएगा, तो S के लिए आएगा। देखो यहां नंबर S के लिए, और दोस्तों यहां नंबर किसके लिए आएगा, V के लिए आएगा। देखिए दोस्तों अब आप S के लिए यहां क्या पुट, पुट करोगे, तो दो है और पांच है, दो है और पांच है। अगर मैं यहां दो पुट कर दूं, दो पुट कर दूं तो तीन प्लस दो, तीन प्लस दो, तीन प्लस दो साथियों क्या हो जाएगा, तीन प्लस दो क्या हो जाएगा, पांच। देखिए दोस्तों दो भी इस्तेमाल हो गया, पांच भी इस्तेमाल हो गया, देखो दो भी आ गया, पांच भी आ गया। अब देखिए साथियों यहां हमें क्या चाहिए, r plus two S, r plus two S, r की जगह पर क्या पुट कर दोगे, तो r की जगह पर क्या है साथियों, सिक्स है, सिक्स, सिक्स है, प्लस टू की जगह पर देखो दोस्तों s, s की जगह पर क्या हो गया, टू हो गया। तो छह प्लस चार आंसर क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा साथियों, दस आ जाएगा। चलिए साथियों कल जो है दोस्तों हम लोग क्रम वाले क्वेश्चन करेंगे, इसको आराम से देखिए साथियों, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। कोई बहुत बड़ा ये पहाड़ क्वेश्चन नहीं था और कोई ऐसा भी नहीं था दोस्तों कि बहुत टफ क्वेश्चन था, ठीक है। आराम से देखोगे आपको ये समझ में आ जाएगा एक बार, ठीक है। कल दोस्तों मैं क्रम वाले क्वेश्चंस आपको कराऊंगा जैसे चल रहा था। ये क्वेश्चन साथियों जो है एक हाई लेवल का क्वेश्चन दोस्तों मैंने आपसे ऐसे ही पूछ लिया था, ठीक है। तो कोई बात नहीं साथियों, इसको आप आराम से देखिए और फिर हम लोग कल जो है क्रम वाले क्वेश्चन करेंगे, ठीक है दोस्तों। All the best, thank you, जय हिंद साथियों।
अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें उत्कर्ष के यूट्यूब चैनल को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी अब घर बैठे उत्कर्ष ऐप के साथ। अब पढ़ो कहीं भी कभी भी।